नमस्कार। जानेंगे कि इस कारोबारी सप्ताह मेजर नॉन agri कमोडिटीज़ यानी प्रेशियस मेटल्स, base metals और एनर्जी कॉम्प्लेक्स में क्या रुख देखने मिलेगा और कहाँ कमाई के मौके दिखेंगे। तो पिछले हफ्ते हमने डिस्कस किया था कि gold में दबाव बनने की पूरी उम्मीद है और ऊपरी स्तरों पे दबाव बरकरार रहेगा, क्योंकि इसके पहले हमने देखा कि तिरपन हज़ार छः सौ के ऊपर के स्तर देखने के बाद बावन हज़ार दो सौ तक price जो है फिसल गई। दो हज़ार डॉलर काफ़ी महत्वपूर्ण रेजिस्टेंस है, ये हम पहले डिस्कस कर चुके हैं और उसके काफ़ी करीब जाके यानी उन्नीस सौ अट्ठानवे डॉलर के हाइज बना के बाज़ार जो है फिसल गया और उन्नीस सौ बीस डॉलर तक के फॉल हमने देखे हैं पिछले दो हफ्तों में। ऐसा लगता है कि ये दबाव जो है बरकरार रहेगा। 1955 से 1960 के करीब एक अच्छा रेजिस्टेंस जोन है, तो जो भी उछाल देखने मिलता है वहाँ पर बिकवाली की जा सकती है। 1930 डॉलर के नीचे यदि प्राइसेस स्टे करेंगे तो 1915 डॉलर और उसके बाद लगभग अठारह सौ पचानवे डॉलर तक के फॉल हमें देखने मिलेंगे। अगर हम भारतीय बाज़ारों की बात करें तो ऊपरी स्तरों के आसपास यानी बावन हज़ार आठ सौ से तिरपन हज़ार के बीच हमें जो है एक रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है और डाउन साइड में ऐसा लगता है कि इक्यावन हज़ार आठ सौ तक का एक fall short to medium term में हमें देखने मिल सकता है gold में। वहीं चांदी की बात करें तो हमने लगभग पाँच हज़ार रुपये की एक गिरावट ऊपरी स्तरों से देखी है। इकहत्तर हज़ार के करीब के जो हाइज देखे गए थे उसके बाद लगातार गिरावट है और छियासठ हज़ार तक के लोज भी बन चुके हैं। आ, अब अगर कोई रिलीफ रैली आती भी है तो जो दोबारा करेक्शन की संभावना है वो ज़्यादा है। अपसाइड में सिक्सटी सेवन फाइव हंड्रेड का एक अच्छा रेजिस्टेंस है इमीडिएट तौर पर, जब तक उसके नीचे है तब तक सेल ऑन रैलीज की मैं रिकमेंडेशन दूंगा, एडवाइस दूंगा और डाउन साइड में लगभग पैंसठ हज़ार का लक्ष्य लेके चला जा सकता है। तो जो भी उछाल मिले उसमें बिकवाली की जा सकती है आने वाले हफ्ते में। वहीं अगर हम रुक करें एनर्जी कॉम्प्लेक्स की तरफ तो काफ़ी उठापटक देखी गई है। नेचुरल गैस में हमने काफ़ी बड़ी रैली और उसके बाद काफ़ी बड़ी गिरावट देखी थी। छः सौ तीस का स्तर फ़िलहाल बाज़ार जो है नेचुरल गैस में वो नहीं निकाल पाया। छः सौ पंद्रह से सोलह के हाइज बना के वहाँ से एक बड़ी गिरावट देखी गई है और ऐसा लगता है ये गिरावट आने वाले दिनों में जारी रहेगी, जहाँ पर चार सौ अस्सी से पिचासी तक के स्तर भी देखने मिलेंगे। हालांकि उसके बाद ऐसा लगता है कि एक रिलीफ रैली हमें देखने मिलेगी। 535 के करीब एक रेजिस्टेंस है, इसलिए जब तक 535 के नीचे रहेगा कोई भी उछाल पे बिकवाली कर सकते हैं और 480 से पिचासी तक के लक्ष्य लिए जा सकते हैं। वहीं कच्चे तेल में हमने एक बड़े उछाल के बाद एक गिरावट का रुख देखा।
क्योंकि मिक्स्ड फंडामेंटल्स हैं, जहाँ पर एक तरफ अब भी रशिया की तरफ से जो oil सप्लाई है उसकी अटकलें लगाई जा रही हैं कि कम होगा, वहीं चीन में जो लॉकडाउन की स्थिति है उस वजह से हमने देखा है कि कच्चे तेल की मांग जो है उसमें कमी आई है शॉर्ट टर्म बेसिस। हालांकि हम लॉन्ग टर्म की बात करें तो अब भी कच्चे तेल में तेज़ी के पूरे आसार बने हुए हैं। अगर अगले हफ्ते की बात करें तो इमीडिएट तौर पर ऐसा लगता है कि जब तक 8100 के नीचे price हैं तब तक 7600 से 7500 तक दाम फिसल सकते हैं। लेकिन आ, क्योंकि ओवरऑल जो लॉन्ग टर्म है वो तेज़ है तो जब तक 7000 के नीचे दाम नहीं जाएंगे आ, इस डिप का फ़ायदा लिया जा सकता है दोबारा लॉन्ग टर्म निवेश करने के लिए, यानी 7500 के करीब दोबारा तेज़ी की उम्मीद की जा सकती है। तो just to summarise, short term basis ऐसा लगता है कि कच्चे तेल में गिरावट रहेगी, करंट लेवल से करीबन तीन से साढ़े तीन फीसदी की और गिरावट रह सकती है, लेकिन जो लंबी अवधि के निवेशक हैं वो 7500 के करीब दोबारा अपनी पोजीशन बना सकते हैं बाय की। अपसाइड में जो पोजिशनल टारगेट है वो करीबन 8400 है और उसके बाद लगभग 8900 तक हम आने वाले एक महीने में दाम को जाता हुआ देख सकेंगे। वहीं basemetals में काफ़ी उठापटक का माहौल रहा, जहां हमने हफ्ते की शुरुआत में कॉपर में देखा कि लगभग 840 के करीब के हाइज बनते हुए देखे गए। उसके बाद क्लोजिंग जो आई हफ्ते की वो 805 के करीब देखने मिली है। आ, ऐसा लगता है कि इमीडिएट तौर पर आ, जो एक सेल ऑन रैलीज का रुझान है वो जारी रहेगा, यानी उछाल देखने मिल सकता है कॉपर में, लेकिन 825 से 830 के ऊपर दाम ज़्यादा नहीं जाते हुए दिखते हैं। डाउन साइड में over a period of time यानी अगले दो हफ्तों की बात करें तो ऐसा लगता है कि सात सौ पचासी तक के लेवल हमें देखने मिल सकते हैं, यानी कॉपर में गिरावट का रुख रहेगा ऐसा मेरा मानना है। वहीं पर एम सिक्स एल्यूमिनियम में भी तीन सौ पचहत्तर के दो सौ पचहत्तर माफ़ कीजिएगा एक लेवल है रेजिस्टेंस का, उसके नीचे जब तक है तब तक सेल ऑन रैलीज होगा। डाउन साइड में 264 से 263 तक के लेवल देखने मिल सकते हैं। एम सिक्स जिंक में फ़िलहाल काफ़ी तेज़ी देखी गई है, तीन सौ इक्यासी तक के लेवल भी हमने देख लिए हाइज में जाते हुए, लेकिन क्योंकि 380 के ऊपर ज़्यादा होल्ड नहीं कर पा रहा है तो फ़िलहाल ऐसा लगता है यहाँ पर भी एक मुनाफा वसूली का दौर देखने मिल सकता है, जहाँ पर दाम जो है वो तीन सौ अड़सठ और उसके बाद लगभग तीन सौ बासठ तक भी जा सकते हैं। हालांकि ओवरऑल मीडियम टर्म व्यू के हिसाब से एम सिक्स जिंक में तेज़ी बनी रहेगी। आ, तो ये था एक जायज़ा कि जो मेजर नॉन agri कमोडिटीज़ हैं, खास करके basemetals, एनर्जी कॉम्प्लेक्स और प्रेशियस मेटल्स में आने वाले कुछ दिनों में क्या रुख देखने मिलेगा। धन्यवाद।
अब नहीं जाना पड़ेगा कहीं। बिग ब्लिस 10 मिनट में लाएगा आपके घर दूध और दही। बिग ब्लिस, खुशियों की अपनी दुकान।